जिस Baby Body Lotion brand को जो हम लोग इतने प्यार से अपने बच्चे को पर अप्लाई करते हैं, क्या आपने कभी उनकी इन्ग्यूजियन लिस्ट को चेक किया है? अगर नहीं तो ये वीडियो आपके लिए बोहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है क्या आप लोग जाते हो, ये Baby Brands जो होते हैं, कितना आपके बच्चे को नुक्सान पहुचा सकते हैं, ये आपके बच्चे की Immune System को नुक्सान पहुचा सकते हैं, बच्चों के Vital Organs को नुक्सान पहुचा सकते हैं, इसके जादा इस्तमाल करने से बच्चों में Cancer भी हो सकता ह Yes, of course, ऐसा होता है, क्योंकि इसमें जो harsh chemical इस्तमाल किये गए होते हैं, बच्चों के लिए बहुत ही जादा हामफुल होते हैं. इस वीडियो में आप लोगों से शेर करने वाली हूँ, worst to best baby product. कुछ product जो आपको बिल्कुल ही अपनी लिस्ते हटा देना चाहिए, और वो brand आपको इस्तिमाल करना चाहिए, जो आपके baby की सेहत के लिए, उसकी skin के लिए, उसको moisturize करने के लिए अच्छी है. So, without any further delay, let's get started. Hello friends, welcome back to be a mom family. So, in this video, as I already told you, कि मैं आपसे वो product शेर करने वाली हूँ, जो आपको बिल्कुल इस्तिमाल नहीं करना चाहिए, और वो product भी आपसे शेर करने वाली हूँ, जो आपके baby के लिए safe है, उन्हें आप easily इस्तिमाल कर सकती हो, अपनी baby की बोड़ी के ओपए. So, market में available बहुत से popular brands, जो कि क्लेम करते हैं कि उनका product baby के लिए safe है, लेकिन क्या actual में ऐसा होता है, बल्कुल नहीं, क्योंकि जब आप उनकी ingredient list चेक करती हो, तो आप आती हो कि उसमें इतने harmful chemicals इस्तिमाल किये गए हैं, जो baby की नाजुक से skin के लिए बहुत जादा नुसान द करना चाहिए, और पहली category में वो आते हैं, जो आपके baby की skin के लिए safe है, उनको moisturize रखने के लिए बहुत ही अच्छे हैं, तो आईए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, वो brands की जो की category 2 में fall करते हो, जो बच्चों के लिए बहुत harmful हैं, इसे इस्तमाल करने से पहले आपको बहुत बार सोचना होगा, तो इसमें fall करते हैं, वो है, Aveino baby lotion, Keiko baby lotion, Johnson baby lotion, Sabarmad baby lotion, yes of course, Sabarmad, Baby dove moisturizing lotion, Mimi soft baby lotion, Mother care baby lotion, Himalaya body lotion, जब आप इनकी ingredients list को चेक करोगे, तो आप वाकि शॉक्ट हो जाओगे, कि इसमें इतने harsh chemical हैं, जो कि आपकी baby की skin के लिए कितने जादा नुक्सान दाए इसमें PEG, EDTA, डाइसोडियम, हाइडेंशन, पफ्यूम, अलकोहल, डाइमेथिकॉन, फिनॉक्सी एथनॉल, आर्टिफिशल कलर, हामफुल प्रिजर्वेटिव, जो कि बहुत जादा हामफुल है, और उसके साथ में इसमें टॉक्सिक इंग्रीन का इस्तिमाल किया गया है, य कुछ ब्रैंड की हम लोग रिसर्च करते हैं, उनकी इंग्रियन्स लिस्ट को चेक करते हैं, तो सबसे पहले मैं बात करूंगी सेवरमेट की जो भी बहुत जादा पॉपुलर है, सेवरमेट की जब इंग्रियन्स को आप चेक करोगे तो उसमें वाकई आप शॉक्ट रह ज को नुकसान पोचा सकते हैं, तो बिल्कुल आप इसको अवाइब करिये, and the next one is, mother care baby body lotion, इसकी इंग्रियन्स लिस्ट चेक करें, तो इसमें sodium hydroxide, fragrance, disodium EDTA, phenoxy athanol, urea और alcohol जैसे harmful chemical है, next हम लोग देख लेते हैं, डफ बेबी लोशन के बादे में, कि ये लोग इंग्रियन्स इसमें क्या-क्या है, तो वेल, इसमें मिलेगा आपको phenoxy athanol, इसमें है, disodium EDT है, ये बहुत जादा harmful chemical है, जो कि आपकी बेबी के नुसान पचा सकते हैं, next is mini baby body lotion, इसमें हम लोग बात कर लेते हैं, इसमें दिया के है, talc है, इसमें fragrance है, DMDM, high-dension के साथ, और भी harmful chemical है, next next one is Kiko baby body lotion, इसमें भी phenoxy athanol दिया गया है, इसके साथ में fragrance है, जो बेबी के लिए harmful है, next one is Abeno baby lotion, जो कि manufactured by Johnson & Johnson private limited, yes of course, इसमें भी harmful chemical है, just like इसमें fragrance है, इसमें phenoxy athanol है, sodium hydroxide है, next one is Himalaya baby lotion, Himalaya baby lotion अपने आपको 100% herbal डेक्लेर करता है, लेकिन जब आप उनकी ingredients list को चेक करोग तो उसमें कुछ ही ingredients मिलेंगे और कुछ जो है, वो hide के होगे है, actually इंडिया में कोई ऐसा rule नहीं है कि आपको अपनी ingredients list को disclose करना है, ये brand के ओपर depend करता है, वो कितने ingredients mention करना चाहती है और कितना नहीं, इसकी वजह से जो brands होते हैं, वो अपनी कुछ ingredients list को mention करती हैं और कुछ क सोचना चाहिए, so अगर आप हमालया बीवी लोशन के बारे में चेक करें, उसकी ingredients list को चेक करें, तो उसमें कुछ ही ingredients आपको दिखाए देंगे, इसके साथ में साइड में आपको देखेगा other ingredients, phenoxy ethanol, जो की बहुत जादा हामफुल है, next one is Johnson & Johnson baby lotion, जो की बहुत ही इंडिया म popular brand है, इसकी ingredients list को अगर आप चेक करते हो तो आपको बहुत सारे हामफुल क्यामिकल मिलते हैं, जो की बच्चो की skin को, बच्चो की eyes को irritate कर सकते हैं, जिसमें की है, आप चेक करेंगे तो उसमें आपको पाएंगे, alcohol उसमें मेलेगा, phenoxy ethanol आपको मेलेगा, sodium hydroxide मेलेगा, इसक इसमें सबसे पहले आता है, मामा आर्थ का बेवी बॉडी लोशन, जिसमें अगर आप इनकी ingredients list को चेक करते हो तो इसमें कोई भी हामफुल ऐसा chemical नहीं है, जो आपके बच्चे को नुकसाद पचा सकता है, आपके बच्चे को नुकसाद पचा सकता है, आपके बच्चे को अगर आप चेक करते हो तो इसमें भी कोई आपको ऐसा हामफुल चेमिकल नहीं मिलेगा, जो आपके बच्चे के ऊपर नुकसाम दायो को, so easily आप इसको इसको इसमाल कर सकते हो, and the next one is Rustic Art का Aloe Almond Baby Lotion, यह आपके बच्चे के लिए पफेक्ली safe है, इसमें आपके बच्चे के कोई भी हाम आपके बच्चे को नहीं होने वाला है, इसके साथ में सबसे important चीज जो मैं आपसे कहना चाहूंगे, कि जो भी natural oil है, उनको आप इस्तेमाल कीज़े, just like आप coconut oil apply कर सकते हो, आप olive oil इस्तेमाल कर सकते हो, mustard oil यानि कि सरसो का तेल भी अपने बच्चे के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हो, नहाने के बद बच्चे के ऊपर ये oil लगाईए, ये आपके बच्चे को कोई भी नुकसान नहीं पहुचाते हो, क्योंकि इसमें कोई भी प्रिजर्वेटिव, कोई भी क्यामिकल, कोई भी इस तरीकी के इंग्रियंट्स नहीं होते है, जो कि आपके इस वीडियो में जो भी ब्रांट्स मैंने आपको दिखाए हैं, उसके लिए मुझे किसी भी कमणी ने कोई भी पेमेंट नहीं किया है, मैंने जो है इंग्रियंट्स लिस्त को चेक किया है, उसके बाद ही अपना ओपिनियन दिया है, कि कॉन से ब्रांट इस्तेमाल करना चा तांस पर वाचिंग दिया माम चनल, बाई बाई